जय सिया राम, जय जय राम। चित्रकूट के बिहग मृग, बेल बिटप तृण जाति, पुण्य पुंज सब धन्यस, कहि देव दिन राति। चित्रकूट के पक्षी, पशु, बेल, वृक्ष, तृण, अंकुरादि की सभी जातियाँ पुण्य की राशि हैं और धन्य हैं। देवता दिन रात ऐसा कहते हैं। जय सिया राम, जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवसु दशरथ अजिर बिहारी। नयनवंत रघुबर ही बिलोकी, पाई जन्म फल हो ही विशोकी। परशि चरण रज अचर सुखारी, भये परम पद के अधिकारी। आंखों वाले जीव श्री रामचंद्र जी को देखकर जन्म का फल पाकर शोक रहित हो जाते हैं और अचर यानी पर्वत, वृक्ष, भूमि, नदी आदि भगवान की चरण रज का स्पर्श पाकर सुखी होते हैं। यों सभी परम पद यानी मोक्ष के अधिकारी हो गए। शोभनु शैल सुभाय सुहावन, मंगलमय अति पावन पावन, महिमा कहिय कवन विधितासु, सुख सागर जहाँ कीन निवासु। वह वन और पर्वत स्वाभाविक ही सुंदर, मंगलमय और अत्यंत पवित्रों को भी पवित्र करने वाला है। उसकी महिमा किस प्रकार कही जाए, जहाँ सुख के समुद्र श्री राम जी ने निवास किया है। पय पयोधि तजि अवध बिहाये, जहाँ सिय लखनु राम रहे आई। कही न सकही सुषमा जसि कानन, जौ सत सहस हो ही सहसानन। क्षीर सागर को त्याग कर और अयोध्या को छोड़कर जहाँ सीता जी, लक्ष्मण जी और श्री रामचंद्र जी आकर रहे, उस वन की जैसी परम शोभा है, उसको हजार मुख वाले जो लाख शेष जी हों तो वे भी नहीं कह सकते। सो मैं बरन कहूँ विधि के ही, डाबर कमठ की मंदर लेही। से वही लखनु कर्म मन बानी, जाइन सीलु सनेहु बखानी। उसे भला मैं किस प्रकार से वर्णन करके कह सकता हूँ? कहीं पोखरे का क्षुद्र कछुआ भी मदराचल उठा सकता है। लक्ष्मण जी मन वचन और कर्म से श्री रामचंद्र जी की सेवा करते हैं। उनके शील और स्नेह का वर्णन नहीं किया जा सकता। छिन्न छिन्न लखी सिय राम पद, जानी आप पर नेहु। करत न सपने हूँ लखनु चितु, बंधु मातु पितु गेहु। क्षण क्षण भर श्री सीता जी राम जी के चरणों को देखकर और अपने ऊपर उनका स्नेह जानकर लक्ष्मण जी।
स्वप्न में भी भाइयों माता पिता और घर की याद नहीं करते। जय सिया राम, जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवउषु दशरथ अजिर बिहारी। राम संग सिय रहति सुखारी, पुर परिजन ग्रह सुरति विसारी। छिनु छिनु पिय विधु बदनु निहारी, प्रमुदित मनहु चकोर कुमारी। श्री रामचंद्र जी के साथ सीता जी अयोध्यापुरी कुटुंब के लोग और घर की याद भूलकर बहुत ही सुखी रहती हैं। क्षण क्षण भर पति श्री रामचंद्र जी के चंद्रमा के समान मुख को देखकर वे वैसी ही परम प्रसन्न रहती हैं, जैसे चकोर कुमारी यानी चकोरी चंद्रमा को देखकर। नाह नेहु नित बढ़त बिलोकी, हर्षित रहत दिवस जिमि को की। सिय मनु राम चरण अनुरागा, अवध सहस सम बनु प्रिय लागा। स्वामी का प्रेम अपने प्रति नित्य बढ़ता हुआ देखकर सीता जी ऐसी हर्षित रहती हैं, जैसे दिन में चकवी। सीता जी का मन श्री रामचंद्र जी के चरणों में अनुरक्त है। इस, इससे उनको वन हज़ारों अवध के समान प्रिय लगता है। परन कुटे प्रिय प्रियतम संगा, प्रिय परिवार कुरंग विहंगा। सासु ससुर सम मुनितिय मुनिबर, असनो अमिय सम कंद मूल फर। प्रियतम श्री रामचंद्र जी के साथ पर्णकुटी प्यारी लगती है। मृग और पक्षी प्यारे कुटुंबियों के समान लगते हैं। मुनियों की स्त्रियाँ सास के समान, श्रेष्ठ मुनि ससुर के समान और कंद मूल फल का आहार उनको अमृत के समान लगता है। नाथ साथ साथ री सुहाई, मयन शयन सय सम सुखदाई। लोकप होई बिलोकत जासु, तेहि की मोहि सक विषय विलासु। स्वामी के साथ सुंदर साथी यानी कुश और पत्तों की सेज, सैकड़ों कामदेव की सेजों के समान सुख देने वाली हैं, जिनके कृपा पूर्वक देखने मात्र से ही जीव लोकपाल हो जाते हैं। उनको कहीं भोग विलास मोहित कर सकता है। सुमिरत राम ही तजहि जन, तृण सम विषय विलास। राम प्रिया जग जननी सिय, कसुन आच रजुतास। जिन श्री रामचंद्र जी का स्मरण करने से ही भक्तजन तमाम भोग विलास को तिनके के समान त्याग देते हैं, उन श्री रामचंद्र जी की प्रिय पत्नी और जगत की माता सीता जी के लिए यह भोग विलास का त्याग कुछ भी आश्चर्य नहीं है। जय सिया राम, जय जय राम। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवउषु दशरथ अजिर बिहारी। सीय लखन जेहि विधि सुख लही, सोई रघुनाथ करहि सोई कहही कहहि पुरातन कथा कहानी, सुनहि लखन सियति सुखमानी। सीता जी और लक्ष्मण जी को जिस प्रकार सुख मिले, श्री रघुनाथ जी वही करते और वही कहते हैं। भगवान प्राचीन कथाएँ और कहानियाँ कहते हैं और लक्ष्मण जी तथा सीता जी अत्यंत सुख मानकर सुनते हैं। जब जब राम अवध सुति करही, तब तब बार बिलोचन भरही। सुमिरि मातु पितु परिजन भाई, भरत सनेहु शीलु सेवकाई। जब जब श्री रामचंद्र जी अयोध्या की याद करते हैं, तब तब उनके नेत्रों में जल भर आता है। माता पिता, कुटुंबियों और भाइयों तथा भरत के प्रेम, शील और सेवा भाव को याद करके। कृपा सिंधु प्रभु हो ही दुखारी, धीरज धरही कुसमऊ बिचारी। लखि सिय लखनु विकल होई जाही, जिमि पुरुष ही अनुसर परिछाही। कृपा के समुद्र प्रभु श्री रामचंद्र जी दुखी हो जाते हैं, किंतु फिर कुसुमय समझकर धीरज धारण कर लेते हैं। श्री रामचंद्र जी को दुखी देखकर सीता जी और लक्ष्मण जी भी व्याकुल हो जाते हैं। जैसे किसी मनुष्य की परछाई उस मनुष्य के समान ही चेष्टा करती है। प्रिया बंधु गति लखि रघुनंदन, धीर कृपाल भगत और चंदनु, लगे कहन कसु कथा पुनीता, सुनि सुख लहि लखनु और सीता। तब धीर कृपालु और भक्तों के हृदयों को शीतल करने के लिए चंदन रूप रघुकुल को आनंदित करने वाले श्री रामचंद्र जी की सी प्यारी पत्नी और भाई लक्ष्मण की दशा देखकर कुछ पवित्र कथाएँ कहने लगते हैं, जिन्हें सुनकर लक्ष्मण जी और सीता जी सुख प्राप्त करते हैं। राम लखन सीता सहित सोहत परन निकेत, जिमि सब बस अमरपुर सची जयंत समेत। सियावर राम जय जय राम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवसु दशरथ अजिर बिहारी।